अस्सलाम वालेकुम, मैं शाबी खान आप सबका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल कुकिंग हैबिट्स में। आज हम बनाने जा रहे हैं ChickenKorma. तो यहाँ मैंने ले ली है डेढ़ किलो चिकन, इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। और ये मैंने ले लिया है चार कांदों का बिलिश्ता, 1 cup curd, और ये कुछ ड्राई पाउडर मसाले हैं, red chilli powder 1 tablespoon, 3 tablespoon dhaniya pwdr, half teaspoon haldi और zeera powder 1 teaspoon. और ये है काजू के टुकड़े, इसमें मैंने गर्म पानी डाल के इसको भिगा दिया है। और ये है कुछ खड़े गरम मसाले, दालचीनी, लौंग, काली मिरी, इलायची, बड़ी इलायची। और अब हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। इसमें मैं डाल दूँगी पानी और पानी में मैं डालूँगी 6 टेबलस्पून विनेगर और फिर इसमें डाल दूँगी मैं नमक। इस तरह से मैरिनेट करने से चिकन बहुत अच्छी टेंडर होती है और कोरमे में टेस्ट अच्छा आता है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी शुगर। शुगर से भी जो चिकन का जो टेस्ट है वो चेंज होता है। और इसको मैंने देखिए कर दिया है मिक्स। और जैसे ही हमारा पानी वाइट होना शुरू हो जाए तो समझ जाइए कि हमारी चिकन मैरिनेट होना शुरू हो गई है। इसको मैं आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दूँगी। आप चाहे तो ज़्यादा भी कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने बिलिश्ता लिया है। अब इसी दही में से हम डेढ़ टेबलस्पून इसमें डालेंगे। एक्स्ट्रा नहीं लेनी आपने, वरना ज़्यादा हो जाएगी दही। और हाँ, दही खट्टी बिल्कुल ना लेना। ये देखिए अब इसमें मैं डालूँगी ये काजू के टुकड़े। इसको हम कर लेंगे अच्छे से ग्राइंड, फाइन पेस्ट बनाना है। ये देखिए इस तरह से पेस्ट बनना चाहिए, वाटरी नहीं होना चाहिए, इतना गाढ़ा होना चाहिए, तो ही हमारे कोरमे में वो टेस्ट आएगा। अब ये जो पाउडर्ड मसाले हैं इसमें मैं ये दही डाल दूँगी। इसको इस स्ट्रेनर के थ्रू मैं छान लूँगी। ये देखिए अब इसको मैं इसको कर लूँगी चम्मच से अच्छे से मिक्स। मिक्स होके ये ऐसा दिखेगा। अब हम चढ़ा देंगे हमारी हंडी। इसमें मैंने डाला है आधा ऑयल और आधा असली घी। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं घी, लेकिन घी से फ्लेवर अच्छा आता है। तेल को ज़्यादा गर्म मत होने दीजिएगा, स्लो पे ही रखिएगा।
अब इसमें हम डाल देंगे हमारा दही और पाउडर्ड मसालों वाला मिक्सचर। लेकिन याद रखिए गरम तेल में नहीं डालना है, वरना हमारी दही फट सकती है। और हमने डाल दिए इसमें सारे खड़े गरम मसाले आपको मैंने जो बताए थे। अब इसको मैंने मिक्स करना शुरू कर दिया है। धीरे धीरे अब इसमें बबल्स आने शुरू हो जाएंगे। फिर हमारे भूनने का जो प्रोसीजर है वो शुरू हो जाएगा। ये देखिए इस तरह मिक्स कर दीजिए। उसके बाद आप फ्लेम को थोड़ा सा फास्ट कर दीजिए। ये देखिए इसमें बड़े बड़े बबल्स आना शुरू हो गए, मतलब हमारे जो दही का मॉइस्चर है वो उड़ने लगा है। करते रहिए इसको अच्छे से मिक्स जब तक ये थोड़ा सा सूख नहीं जाता। ये देखिए इसमें बबल्स और भी मोटे आने शुरू हो गए हैं। याद रखिएगा प्लीज़ बिल्कुल भी तेल को ज़्यादा गर्म मत होने दीजिएगा स्टार्टिंग में। अब ये देखिए तेल अलग होने लगा है दही से और मसालों से। इसका मतलब भूनना हमारा स्टार्ट हो चुका है अच्छे से। ये देखिए पूरी तरह से अलग हो गया है तेल और बड़े-बड़े बबल्स आ रहे हैं। अब इसमें हम डाल देंगे 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। सॉरी मैं आपको इंग्रेडिएंट्स में बताना भूल गई, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, निकल जाता है कभी-कभी जहन से इंसान के, तो उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। इसको मैंने अच्छे से भून लिया है। ये देखिए अब इसमें हम डाल देंगे हमारा बिलिश्ते वाला पेस्ट और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको ज़्यादा नहीं, 10 मिनट तक भून दिए, क्योंकि हमारे प्याज ऑलरेडी fried थे। अब इसमें मैं डाल दूँगी chicken के पीसेस और उनको अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। ये देखिए chicken हमारी जब तक वाइट ना होना शुरू हो जाए तब तक उसको भून दिए। अब इसमें मैं डाल दूँगी नमक टेस्ट के हिसाब से। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि मसाला अच्छे से कोट हो जाए chicken पे। मैंने कर दिया है मिक्स। अब इस पर लिड ढक दूंगी मैं और इसको दम पे पकने दूंगी अच्छे से, क्योंकि हमारे लेग पीस बड़े हैं। ये देखिए हमारा कोरमा रेडी है। आप चाहे तो पानी कम डालकर इसे थोड़ा गाढ़ा रख सकते हैं। वैसे ये ठंडा होने के बाद ऑलरेडी गाढ़ा हो जाता है, इसलिए मैंने थोड़ा पतला ही रखा है। फिर उसके बाद अगर हम गरम करते तो भी ये पतला नहीं होता, गाढ़ा ही रहता है। ये देखिए रेडी है हमारा टेस्टी सा कोरमा। इसको अब हम सर्व करेंगे। ये मैंने कर दिया है सर्व इसको बाउल में। आप भी बनाइए टेस्टी और सिंपल सी डिश और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।